नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में सिपाही नियुक्ति समेत छब्बीस हजार शिक्षकों की भर्ती जल्द। राज्य सरकार एक बार फिर सरकारी विभागों में बहालियों की प्रक्रिया तेज करेगी। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने मंगलवार को मंत्रियों और वरीय अधिकारियों के साथ विभागों की समीक्षा बैठक के बाद कहा है कि चुनाव आचार संहिता के कारण रिक्तियों को भरने को लेकर नियुक्ति की प्रक्रिया बाधित थी। अब बहाली की प्रक्रिया आरंभ होगी। छब्बीस हजार शिक्षकों की बहाली राज्य सरकार करेगी। इसके अलावा पुलिस और उत्पाद विभाग में सिपाहियों की नियुक्ति होगी। वहीं स्थानीय भाषाओं के लिए भी शिक्षकों की नियुक्ति होगी। सरकार एक एक विभाग के कामकाज की समीक्षा करेगी। मंगलवार को कामकाज की प्रगति का भी जायजा लिया गया। निर्देश दिया गया है कि जो कामकाज चुनाव के बीच में रुक गया था वह तेजी से किया जाए। हर योजना पर तीव्र गति से और समय पर काम करना है। खनन को लेकर भी समीक्षा होगी। हर जिले को निर्देश दिया गया है कि खनन सही तरीके से हो, चेकनाका भी सही तरीके से काम करे और खनिजों का परिवहन भी सही तरीके से हो। झारखंड में भीषण गर्मी के कारण सभी स्कूल 15 जून तक बंद। राज्य सरकार ने भीषण गर्मी को देखते हुए 15 जून तक सभी स्कूलों को बंद रखने का निर्णय लिया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस संबंध में मंगलवार को आदेश जारी कर दिया है। इनके अनुसार निजी स्कूलों सहित सभी श्रेणी के स्कूल केजी से बारहवीं तक 12 जून से 15 जून तक बंद रहेंगे। स्कूलों को 12 से 15 जून तक बंद रखने का आदेश सभी सरकारी स्कूलों, गैर सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों, अल्पसंख्यक स्कूलों तथा निजी स्कूलों पर भी लागू होगा। इससे पहले विभाग ने 9 जून को कक्षा केजी से बारहवीं तक के स्कूलों को सुबह सात बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक खोलने का आदेश दिया था। गर्मी को देखते हुए स्कूलों को बंद करने की मांग उठ रही थी। इसे देखते हुए 15 जून तक स्कूलों को बंद रखने का निर्णय लिया गया। इसके बाद स्कूल पूर्व निर्धारित अवधि में संचालित होंगे। निजी स्कूल प्रबंधन के दिशा निर्देश तथा आरटीई के प्राविधानों के अनुसार संचालित होंगे। मुख्यमंत्री की चेतावनी, अपराध बढ़ा तो खैर नहीं। झारखंड मंत्रालय में मंगलवार को मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने राज्य की विधि व्यवस्था, अपराध व उग्रवाद नियंत्रण, अवैध खनन, मादक पदार्थ, शराब तस्करी के विरुद्ध हो रही कार्रवाई तथा वन उत्पाद और भू राजस्व से जुड़ी मामलों की उच्च स्तरीय समीक्षा की गई। वरीय पदाधिकारियों की उपस्थिति में आयोजित इस बैठक में सभी जिलों के उपायुक्त, एसएसपी व एसपी मौजूद थे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य की बेहतर विधि व्यवस्था से प्रदेश की बेहतर छवि बनती है। इससे विकास को नया आयाम मिलता है। यह राज्य की दशा और दिशा भी तय करता है। यही वजह है कि कानून व्यवस्था को मजबूत करना सरकार की विशेष प्राथमिकता है। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि उनके सहयोग से ही विधि व्यवस्था का बेहतर संधारण संभव है। राज्य में काफ़ी विविधताएं हैं। कहीं जंगल झाड़ है तो कहीं खदान, कुछ इलाकों में उद्योगों की बहुलता है तो कहीं लोग कृषि पर भी निर्भर हैं।
बोकारो में हर माह के दूसरे व चौथे मंगलवार को मनेगा थाना दिवस। बोकारो के डीसी विजया जाधव ने मंगलवार को समाहरणालय में जनता दरबार लगाकर लोगों की समस्याएं सुनी। ज्यादातर लोग भूमि विवाद से संबंधित शिकायतें लेकर पहुंचे थे। जनता दरबार में यह बात सामने आई कि अंचल व थाना स्तर पर जमीन से संबंधित मामले में कार्रवाई नहीं होती है। डीसी ने इसे गंभीरता से लेते हुए प्रत्येक माह के दूसरे व चौथे मंगलवार को थाना दिवस आयोजित करने का निर्देश दिया है। इस दिन सीओ व थाना प्रभारी की मौजूदगी में जमीन से संबंधित मामले निपटाए जाएंगे। डीसी ने इस बाबत एसडीओ, जिला भूमि उप समाहर्ता, सभी सीओ व थाना प्रभारियों को पत्र जारी किया है। थाना दिवस पर संबंधित अंचल के सभी भूमि विवाद, सरकारी भूमि पर कब्जा, तालाबों पर कब्जा, अवैध अतिक्रमण आदि की शिकायतों का निस्तारण किया जाएगा। डीसी ने उस दिन रात आठ बजे तक शिकायतों व निष्पादन की रिपोर्ट जिला कार्यालय को उपलब्ध करने का भी निर्देश दिया है। कल्पना सोरेन ने गांडे के नेताओं व कार्यकर्ताओं संग की बैठक। गांडे विधानसभा के नवनिर्वाचित विधायक कल्पना सोरेन ने अपने कांके रोड स्थित निवास पर अपने विधानसभा क्षेत्र के नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। उन्होंने गांडे की जीत पर सभी वरिष्ठ नेताओं और कार्यकर्ताओं के प्रति आभार प्रकट किया और गिरिडीह संसदीय सीट पर मिली हार पर चर्चा की। इस दौरान मंत्री हफीजुल अंसारी, विधायक सुदीप कुमार सोनू, राज्यसभा सांसद डॉक्टर सरफराज अहमद सहित कई मौजूद थे। विधानसभा की सदस्यता लेने के बाद दूसरे दिन मंगलवार को कई नेता कल्पना सोरेन से मिले और उन्हें बधाई दी। बधाई से मिलने वालों में पूर्व मंत्री सुबोध कांत सहाय, मंत्री दीपक बिरुआ भी शामिल थे। Jharkhand के 1250 वित्त रहित संस्थानों में शैक्षणिक हड़ताल। Jharkhand के 1250 वित्त रहित स्कूल और इंटर कॉलेजों में मंगलवार को शैक्षणिक हड़ताल रहा। करीब दस हजार शिक्षक कर्मचारी शैक्षणिक हड़ताल में भाग लिए। इस दौरान संस्थानों का ताला नहीं खुला, जिससे तीन लाख छात्र छात्राओं का पठन पाठन प्रभावित हुआ है। सभी संस्थानों के बाहर शिक्षकों व कर्मियों ने शिक्षा सचिव का पुतला दहन भी किया है। मोर्चा ने अनुदानित स्कूलों और इंटर कॉलेजों के अनुदान की राशि महंगाई को देखते हुए अस्सी प्रतिशत बढ़ाने के विभागीय प्रस्ताव को वित्त विभाग, विधि विभाग और मंत्रिपरिषद को भेजने, शिक्षक कर्मचारियों को राज्यकर्मी का दर्जा देने और इंटरमीडिएट में नामांकन के लिए जो सीट कम करने का निर्णय लिया गया है उसे छात्र हित, राज्य हित और संस्था हित में अविलंब वापस लेने की मांग की है। अगले कदम के तहत मांगों को लेकर मोर्चा तेरह जून को राजभवन के सामने विशाल महाधरना देगा। इसमें राज्य भर के हजारों शिक्षक भाग लेंगे। साथ ही मोर्चा तीन दर्जन विधायकों का हस्ताक्षर युक्त ज्ञापन 25 जून को मुख्यमंत्री को देगा, जबकि 26 जून को Jharkhand एकेडमिक काउंसिल का घेराव करेगा।
सीजीएल परीक्षा में हुई गड़बड़ी पर गठित एसआईटी की रिपोर्ट देखेंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि सरकार की प्राथमिकता में सबसे अहम रोजगार है। बुधवार से सरकारी बहाली की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अभी छब्बीस हजार सहायक आचार्य शिक्षक, क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा शिक्षक, सिपाही और उत्पाद विभाग में बहाली होगी। वहीं मुख्यमंत्री मंगलवार को विभागीय विभिन्न कार्यों की समीक्षा करने के बाद मीडिया से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि जेएसएससी सीजीएल परीक्षा में हुई गड़बड़ी पर जो एसआईटी गठित हुई थी, बुधवार की बैठक में वे इसकी जानकारी लेंगे। पेशा नियमावली को लेकर भी सरकार गंभीर है। उन्होंने कहा है कि राज्य हित में आज से सभी विभागों के कार्यों की समीक्षा शुरू हुई है। बुधवार को भी इस तरह की समीक्षा होगी। बैठक में राजधानी में बन रहे फ्लाईओवर निर्माण कामों की जानकारी ली जाएगी। Jharkhand में प्राइमरी स्कूलों के टीचरों को मिलेंगे टैबलेट। राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में कार्यरत अट्ठाईस हजार नौ सौ पैंतालीस शिक्षकों को अगले माह टैब मिलने की संभावना है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने शिक्षकों को नए टैब देने के लिए एक बार फिर टेंडर प्रक्रिया शुरू की है, जो अंतिम चरण में है। आदर्श आचार संहिता लागू होने के कारण इसे फाइनल नहीं किया जा रहा था। अब आदर्श आचार संहिता खत्म होने के बाद इसे शीघ्र फाइनल किए जाने की उम्मीद है। इससे पहले टेंडर प्रक्रिया शुरू करने के लिए चुनाव आयोग से मंजूरी ली गई थी। शिक्षकों को टैब देने के लिए केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने समग्र शिक्षा अभियान के तहत वित्तीय वर्ष 2022-23 में ही दस हजार रुपये की दर से अट्ठाईस पॉइंट नौ चार करोड़ रुपए राज्य सरकार को दिए थे। केंद्र ने कहा था कि राज्य सरकार चाहे तो इससे अतिरिक्त राशि वहन कर सकती है। कांग्रेस की समीक्षा बैठक 12 जून को, हारी हुई पांच सीटों पर समीक्षा होगी। लोकसभा चुनाव परिणाम को लेकर Jharkhand प्रदेश कांग्रेस की समीक्षा बैठक 12 जून को होगी। बैठक हंगामेदार होने की उम्मीद है। बैठक में चुनाव की जिम्मेदारी संभाल रहे तमाम पदाधिकारियों, प्रत्याशियों को आमंत्रित किया गया है। बैठक सुबह साढ़े ग्यारह बजे से मोराबादी के संगम गार्डन में शुरू होगी। बैठक में प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर के अलावा प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर समेत कार्यकारी अध्यक्ष, मंत्री, सांसद, विधायक, प्रदेश पदाधिकारी, लोकसभा चुनाव 2024 के प्रत्याशी शामिल होंगे। वहीं बैठक में लोकसभा कोऑर्डिनेटर, अध्यक्ष, कार्यकारी अध्यक्ष, जिला कांग्रेस कमेटी भी शामिल होंगे। कुर्मी सांसद को मंत्री नहीं बनाए जाने पर नाराज। Jharkhand से विजयी दो कुर्मी सांसदों में से किसी एक को भी मंत्री नहीं बनाए जाने से कुर्मी समाज के लोग उबल पड़े हैं। संगठनों ने अपना गुस्सा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा नेताओं पर उतारा है। मंगलवार को राजधानी रांची समेत सभी जिला मुख्यालयों पर टोटेमिक कुर्मी कुर्मी विकास मोर्चा ने केंद्र सरकार पर पुतला दहन किया। रांची में अल्बर्ट एक्का चौक पर नवनिर्वाचित केंद्र सरकार का पुतला दहन किया गया। कार्यक्रम का नेतृत्व करते हुए मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष शीतल ओधा ने कहा है कि Jharkhand के किसी कुर्मी सांसद को एनडीए सरकार में मंत्री पद नहीं देना बहुत बड़ी साजिश है। उन्होंने कहा है कि कुर्मी बहुल लोकसभा क्षेत्र रांची, जमशेदपुर, धनबाद, हजारीबाग और गोड्डा में भाजपा को भारी मतों से जिताया गया। मोदी सरकार के तीसरे टर्म में Jharkhand की सबसे अधिक आबादी वाली कुर्मी जनजाति को बहुत उम्मीद थी कि किसी कुर्मी प्रतिनिधि को केंद्र में मंत्री पद दिया जाएगा।
उन्नीसवीं राष्ट्रीय यूथ अंडर 18 एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए Jharkhand टीम घोषित। 15 से 17 जून तक बिलासपुर छत्तीसगढ़ में उन्नीसवीं राष्ट्रीय यूथ अंडर 18 एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन होगा। प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए Jharkhand टीम का गठन किया गया। Jharkhand एथलेटिक्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट सीडी सिंह के अनुसार Jharkhand के घोषित 28 सदस्यीय टीम में 12 लड़के और 9 लड़कियाँ शामिल हैं। इनमें खिलाड़ियों के साथ मैनेजर के तौर पर नरेश कुजूर और कोच आशु भाटिया दल में शामिल रहेंगे। बता दें, Jharkhand टीम 13 जून को बिलासपुर के लिए रवाना होगी। साहेबगंज में बारात वापस लौटने के दौरान पलटा ऑटो, एक की मौत। साहेबगंज जिला के रांगा थाना क्षेत्र अंतर्गत ढिबरी कोल के पास मंगलवार की सुबह शादी समारोह के बाद बारात वापस लौट रही थी। इसी दौरान टेंपो पलट गया, जिससे करीब 20 बाराती घायल हो गए। वहीं चार वर्षीय एक बच्ची की मौके पर ही मौत हो गई है। जानकारी के अनुसार रांगा थाना क्षेत्र के चमड़ा पहाड़ में पहाड़िया समुदाय के एक लड़की की शादी थी। बारात तालझारी प्रखंड के महाराजपुर कल्दी भिट्टा पहाड़ से रविवार को चार टेंपू से आई थी। शादी संपन्न होने के बाद सभी बाराती टेंपो से वापस लौट रहे थे। इसी दौरान ढिबरी कोल व झूमरबाद के बीच पहाड़ी ढलान पर एक टेंपू चालक ने गाड़ी से अपना नियंत्रण खो दिया और टेंपू पलट गया। उक्त दुर्घटना में टेंपो में सवार सभी बाराती घायल हो गए। घायलों की संख्या 20 बताई जा रही है। मानहानि मामले में राहुल गांधी को 6 जुलाई को उपस्थित होने का निर्देश। राहुल गांधी मानहानि मामले में मंगलवार को रांची के एमपी एमएलए कोर्ट में सुनवाई हुई, जहां अदालत ने उन्हें कोर्ट में सशरीर उपस्थित होने को कहा है। दरअसल पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष को इससे पहले ही सशरीर उपस्थित होने को कहा गया था, लेकिन मंगलवार को होने वाली सुनवाई में वे उपस्थित नहीं हुए। इस वजह से कोर्ट ने आगे की कार्रवाई करने में असमर्थता जताई है। अब इस मामले की अगली सुनवाई 6 जुलाई को होगी। पाकुड़ में दो युवती के साथ गैंगरेप मामले में दो गिरफ्तार। पाकुड़ के अमरापाड़ा थाना क्षेत्र में पिछले दिनों दो युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म मामले में पुलिस ने दो आरोपी युवकों को अरेस्ट कर लिया है। मामले में पुलिस ने प्रेस वार्ता में बताया है कि विगत शुक्रवार को आरोपी युवकों ने दो युवती को घर छोड़ने के बहाने दूसरी जगह ले गया और उसके साथ गैंगरेप की घटना को अंजाम दिया था। वहीं घटना को लेकर पुलिस ने पोक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया था। पुलिस रेपिस्ट को पकड़ने के लिए लगातार छापेमारी अभियान चला रही थी। इसी बीच पुलिस ने अमरापाड़ा थाना क्षेत्र के निवासी दो रेपिस्ट में मुख्य आरोपी रावण मुर्मू उर्फ रावण सोरेन एवं पतरस मुर्मू को पकड़ने में सफलता पाई है। Jharkhand में हीट वेव का कहर 12 से 14 जून के लिए रेड अलर्ट जारी। Jharkhand में हीट वेव का कहर जारी है, फिलहाल इससे राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम विभाग ने 12, 13 व 14 जून के लिए हीट वेव को लेकर रेड अलर्ट जारी किया है। हालांकि इस दौरान कुछ जिलों में गरज के साथ बारिश के भी आसार हैं। बता दें, Jharkhand में 12 और 13 जून को उत्तर पश्चिमी व दक्षिण पूर्वी भागों में एवं 14 जून को दक्षिण पूर्वी भागों में कहीं कहीं हीट वेव की स्थिति देखी जा सकती है। इसे लेकर रेड अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने हीट वेव को लेकर 15 जून तक ऑरेंज व येलो अलर्ट भी जारी किया है।
मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 12 जून को उत्तर पश्चिमी भागों में हीट वेव की स्थिति देखी जा सकती है। इसे लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 12 जून से 17 जून तक झारखंड में बारिश की संभावना व्यक्त भी की गई है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 17 जून तक गरज के साथ हल्की बारिश भी हो सकती है। पाकुड़ के अमरापाड़ा में डायरिया के 55 मरीजों की हुई पहचान। अमरापाड़ा प्रखंड के बड़ा बास्को गांव में मंगलवार को डायरिया के 10 मरीजों का इलाज किया जा रहा है। इन सभी मरीजों का इलाज स्वास्थ्यकर्मियों द्वारा किए जा रहे हैं। अब तक बड़ा बास्को गांव के करीब 55 मरीजों का इलाज किया गया, जिनमें से मात्र 10 मरीजों का ही इलाज फिलहाल चल रहा है। बाकी सभी मरीजों को इलाज कर घर भी भेज दिया गया है। वहीं गांव में डायरिया को लेकर सीएचसी प्रभारी डॉक्टर खादिल अहमद ने अमरापाड़ा प्रखंड के सभी स्वास्थ्य महिलाओं के साथ मंगलवार को सीएचसी सभागार में बैठक की। बैठक में उन्होंने स्वास्थ्य महिलाओं को अपने अपने गांव के वैसे कुओं को चिन्हित करने का निर्देश दिया जिससे लोग पानी पीते हैं और उन सभी कुओं में ब्लीचिंग पाउडर डालने का भी निर्देश दिया गया है। झारखंड में अनुबंध पर बहाल होंगे छह सौ सैंतालीस भूतपूर्व सैनिक। राज्य के कुल 30 काराओं में छह सौ सैंतालीस पदों की नियुक्ति प्रक्रिया के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। यह नियुक्ति पुरुष कक्षपाल और महिला कक्षपाल के रिक्त पदों पर भूतपूर्व सैनिकों की संविदा पर होगी। नियुक्ति एक वर्ष के लिए होगी। आवश्यकता अनुसार अनुबंध की अवधि को बढ़ाया जाएगा। नियमित नियुक्ति होने पर अनुबंध पर रखे गए सभी भूतपूर्व सैनिकों की सेवा समाप्त कर दी जाएगी। कारा निरीक्षणालय ने नियुक्ति को लेकर विज्ञप्ति जारी कर दिया है। यह नियुक्ति राज्य के पाँच केंद्रीय काराओं में अलग अलग तिथियों में की जाएगी। तय तिथि को सभी योग्य भूतपूर्व सैनिकों को संबंधित आवश्यक दस्तावेज के साथ संबंधित कारा अधीक्षक के समक्ष उपस्थित होना होगा। विधानसभा चुनाव में पूरी तैयारी के साथ उतरेगा इंडिया गठबंधन। झारखंड में लोकसभा चुनाव के परिणाम में भले ही सत्तारूढ़ इंडिया को तीन सीटों का लाभ हुआ है, लेकिन विधानसभा सीटों पर अभी भी बढ़त भाजपा की ही है। इस परिणाम की विधानसभा चुनाव में पुनरावृत्ति हुई तो क्षेत्रीय दल झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस गठबंधन पीछे रह जाएगा। परिणाम के मुताबिक राज्य की इक्यासी विधानसभा सीटों में से 50 पर भाजपा की बढ़त रही है। यह संख्या सत्ता पर काबिज होने के लिए बहुमत के आंकड़े से अधिक है। बता दें, राज्य में अगले पाँच महीने बाद विधानसभा का चुनाव होगा। ऐसे में झामुमो के नेतृत्व में इंडिया विधानसभा चुनाव को लेकर गंभीर हो गया है। इसके मद्देनजर मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने सरकारी विभागों को धरातल पर काम उतारने का टास्क दिया है। वे लगातार समीक्षा बैठक कर रहे हैं। तमाम विभागीय मंत्रियों और वरीय अधिकारियों की मौजूदगी में उनका फोकस कल्याणकारी योजनाओं को उतारने पर है। धन्यवाद।